नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं वीके टूल चैनल विशनु जी के साथ दोस्तों कैसे हैं आप सब उमीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे हैंगे दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि दोस्तों कि सानों को ये हमेशा चिंता रहती है जी है मेरे दोस्तों कि उसके फंसल का क्या होगा फंसल सही सलामत क्या बाजार में सही कीमत मिलेगा सही सलामत तयार हो जाएगा या नहीं होगा दोस्तों अनेकों परकार के मन में चिंताए रहती है हम भी एक किसान परिवार से ही हैं दोस्तों आज के वीडियो में हम समझेंगे कि किसानों के लिए क्या कोई अच्छा बिजनस हो सकता है है या नहीं है दोस्तों आज के वीडियो में इसी के बारे में समझेंगे दोस्तों हम जहां पे रहते हैं, हम खुद अपने अनुभव के अनुसार इस वीडियो के माध्यम से जो भी मैं बीजनस आइडिया बताने वाला हूँ, वो एक तरीके से अनुभव पर अधारित बीजनस आइडिया है, इसमें कोई नाई अलग तरीके का है और नाई कोई बना दोस्तों तीनों मौसब में जो किसान है वो अपने खेतों में बहुत मतलब दूस्ध करता है जी हा मेरे दोस्तों इसमें कोई डाउट करने वाली चीज़ नहीं है यह आपें देखा हो और आपनी लोगों के मुँह से सुना होगा कि उसको मेहनत का जितना मतलब पैसे चाहिए जितनी उसकी मेहनत की एक तरीके से मजदूरी की बात करें उतनी उसको नहीं मिलबाती है वो अपने ही खेट से नहीं कमा पाता है तो दोस्तो जाइर सी बात है कि कोई ऐसा भी इनस किसान कर ले कोई भी किसान जिससे उसका मतलब एक अच्छा खासा पैसे कमाने का जरिया भी तयार हो जाए और एक तरीके से आत्म निर्वर भी हो सके ससक्त भी हो सके उसको पैसे के लिए एक तरीके से ये नाकाना पड़े कि काम के दौस्तों के वीडियो में हम कुछ ऐसे बीजनस के बारे में बताने कृना कि अपने खेटि गरयर्सटी के साथ साथ इस पीजनस को बहुत हब आसानी से कर सकता है और जिससे किसान के पास इससे मोटी कमाई भी हो सकती है और एक तरीके से देखा जाए तो किसान एक स्वास्थ के लिए उर्जा दाता भी बन सकता है तो दोस्तों क्या है वो बीजनेस दोस्तों उस बीजनेस को कहा जाता है पसू पालन का बीजनेस अब दोस्तों पसू पालन के बीजनेस के अंतरगत सबसे पहले हम बता देते हैं जो होता है वो आपको एक तरीके से जो अंग्रेजी खाद अपने खेतों में डालते हैं वो गोवर तयार होगा तो गोवर आपको अपने खेतों में डालेंगे जिसमें आपको पैसे की बचत होगी जो किसान लागत लगाता है खाद बीज डालता है तो उसमें खाद की उसकी उसमें बहुत कम खाद डालना पड़ेगा अंग्रेजी और देसी खाद के जरिये दोस्तो उससे ज्यादा पैदवार तैयार होगा और उसका जो खेट की जो एक तरीके से इम्मुनिटी है हैं मिटी की एक बनी रहेगी तो दोस्तों इन सब बातों को ध्यान देनी की बहुत जरूरत है जो भी किसान अगर मान करें कि इस ब्यापार को करमत करते हैं विवसाय को करते हैं पसुपालन विवसाय तो दोस्तों उनके आपने देखा होगा कि अक्सर मैं गाउं की experience की बात कर रहा हूं अक्सर देखा होगा और आपके अगर आप भी एक किसान होंगे तो यह आपको जानते होंगे कि करद दो थे आपके अपने जो खेथ होता है मतलब खुद को आपको महँगे कीमति में supreme राज़ना उसकी जो लागत होगी जिस फसर जयादा हो जाती है जिसके कारण उस हशाबसे आपको अंदनी उतंचे में वेताब के बात आपको मूनाफन नहीं होता है तो दोस्तों इसलिए मैं कर रहा हूँ कि अगर किसान है तो सबसे पहला जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ अगर वेवसाई साइड वेवसाई करना चाहते हैं खेती के साथ तो दोस्तों पसु पालन के जरीए भी आप एक अच्छा खासा एक तरीके से बीजनस व्यापार त्यार कर सकते मैं केवल अभी देशी खाद की यानि गोवर की बात कर रहा था उसके साथ दोस्तों आप दूद दूद की टेरी भी साथ में खोल सकते हैं अगर आप मान करके चलिए कि दस कम से कम अगर दस मतलब छोटे या बड़े मिला करके दस भी अगर गाय और भाइस द कमत अगर अभी देखा जाएं तो 60 से 90,000 95,000 और उनकी कीमत भीग रही है गाय की बात की बात कि याए तो तो किसान अगर सुरू करें तो पहले इसके बारे में जरूर सोचना चाहिए क्या वह इस्कूर बेवसाय को कर सकता है या नहीं कर सकता है इसमें यह चीज होती है कि आपको खाद की जो अंग्रेजी खाद आप खेत में डालते हैं वो देशी खाद डालेंगे और उसमें आपको कोई पैसा नहीं देना होगा दोस्तों इसके साथ ही दोस्तों किसान को एक तरीके से मान करके चलिए और हम ली ऐस वीडियो देख रहें तो दूसरा जो दोस्तों एक अच्छा वेवसाय जोआता है वह उतीं से अपने खेतों में चाहएँ तो मचली पालन को कर सकता है निए गभी धोस्तो बहुत अच्छी करने की दिए इसको समय पर इसको देखना होता है दोस्तों इन सबातों को ध्यानलंने रखते हैं कि सैङ्ड मचली प्याभार करके कर सकते ईसने का यहीं किसान दोस्तों ऑग सब सबरेका संची सब्सक्राइब ऐसे लेकिन वैसे दोस्तों सब्सक्राइब किसान तो मुर्गी बैपार असानी कर सकता है उसके बाद आता है जो वह गते मतलब इक तरीके से पसु पालन से एक िभिषाम के पर किसान के पास समय का interfere. इसके फ्सक्राइब स्वार्व किसान जए पालन से करना है. तो दोस्तो इसमें वह भी काम कर सकता है उसको ज्यादा समय नहीं लेगा असान होगा और इसके बाद अगर कहा जाए तो दोस्तो कोई भी व्यक्ति कोई भी बिजनस कर सकता है किसान ही है अगर उसके पास पूझी है तो किसान ही छोड़ करके दोस्तो वह चाहे तो बहुत किसानी में क्या रखा है किसानी में पैसे कहा है तो दोस्तों इन किसानों के लिए उस किसानों के लिए यही जो बिजनस आइडिया है इसी पर वो लोग किसान जो समयदार लोग होते हैं वो इस बिजनस आइडिया के साथ चलते हैं दोस्तों अन्य को परकार के बिजनस है इसम